जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आप सब कैसे हैं? आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्ते। आज मैं इस वीडियो में आपके साथ एक कहानी शेयर कर रही हूँ। वो कहानी एक दादू की है, एक बूढ़े अंकल जी हैं, उनकी कहानी है, जो कि बच्चों से बहुत प्रेम करते हैं, जानवरों से भी बहुत प्रेम करते हैं और साथ ही साथ उन्हें छोटी छोटी सी कविताएँ बनाने का बहुत शौक़ है। उनके इसी शौक़ की वजह से घर के आसपास के सब लोग उन्हें बहुत पसंद करते हैं और जब भगवान के घर वो जाते हैं तो सब उनको बहुत मिस करते हैं। तो चलिए जल्दी से हम वो सारी छोटी छोटी कविताएँ देख लेते हैं जो दादू तुरंत बना लेते थे। बच्चों, आप इस वीडियो में से देखकर ये ज़रूर बताना कि आपको दादू की कौन सी कविता अच्छी लगी। जो भी सबसे अच्छी लगी हो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना और अपनी टीचर को भी बताना और अपने पेरेंट्स को भी बताना। और लास्ट में मैं एक क्वेश्चन भी पूछूँगी तो उसका आंसर भी आप ज़रूर बताना। आंसर बताने के लिए आप कहानी को पूरा ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी कहानी। बच्चों, आज की हमारी कहानी का नाम है दादू की तुकबंदी, जिसको लिखा है नाजिया ज़बीन ने और इलस्ट्रेटर है मनवेंडो गोल्डर और ट्रांसलेटर है ममता नैनी। ये कहानी भी रूम टू रीड पर पब्लिश की गई है। ये है तुकबंदी वाले दादू। इनकी नाक बहुत लंबी है और आँखें गोल गोल बड़ी बड़ी। दादू इंद्रधनुष सा रंग बिरंगा कुर्ता पहनते हैं और जब भी वे अपना मुंह खोलते हैं कविताएं झड़ती हैं। नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, दादू है मेरा नाम। दिन भर तुकबंदियां करता हूँ मैं, कविताएं कहना मेरा काम। दादू का दिन कुछ ऐसा दिखता है। सबसे पहले वे सुबह का स्वागत एक विशेष कविता से करते हैं। आई है फिर एक नई सुबह, लौटा मैं सपनों की उड़ान से, तीन सुनहरी बिल्लियों के संग गया था महल की सैर पर। दादू सुबह जल्दी उठते हैं, वे बगीचे में टहलने जाते हैं और पौधों के बीज से बातें करते हैं। जागो मेरी हरी भरी घास, नींद को तुम अब दूर भगाओ, खुले इस आकाश के जैसे तुम भी अपने पंख फैलाओ। दादू इतनी सारी तुकबंदियाँ कैसे सोचते हैं? एक खत्म होती नहीं कि दूसरी शुरू। यह पेड़ भी है एक अजब इमारत, छज्जे पर इसके पंछी चहचहाते, निचली मंजिल में रहने वाले टिड्डे भी खूब टर्राते।
पेड़ पौधों से दो चार बातें करने के बाद दादू अपनी अतरंगी टोपी पहनते हैं। टोपी के किनारों से टॉफियाँ लटकती हैं। जल्द ही दादू के दोस्त आ जाते हैं। उल्लू हमेशा सबसे पहले आता है। उसे दादाजी की अनोखी टोपी से टॉफियाँ तोड़ना बहुत पसंद है। दादाजी कहते हैं, मेरा है एक अनोखा दोस्त, भूख लगे तो गुनगुनाता है, मेरी ही टोपी से फिर तो टॉफियाँ चुरा कर खाता है। क्या आप जानते हैं कि दादू का दूसरा दोस्त कौन है? हाथी का एक बच्चा जो बर्फ की तरह सफ़ेद है। फिर ये तीन दोस्त रोज़ की तरह गांव की सैर पर निकलते हैं। सभी गांव वाले दादू और उनकी मज़ेदार कविताओं का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। चलते चलते रुकते हम, मिल जाए कोई तो जाते थम। रुकते रुकते चलते हम, जाना है दूर भाई वक्त है कम। तररम पम तररम पम तररम पम। तभी उल्लू चिंघाड़ता है, एक और कविता हो जाए दादू। दादू भला उल्लू की बात कैसे टाल सकते हैं? मुझे केवल तुम कवि न समझो, मेरे पिटारे में बहुत से जादू हैं, थाम के बैठो दिलों को अपने, अगड़म बगड़म गिल्ली गिल्ली छू। हाथी का बच्चा दादू की तुकबंदी के साथ नाचता है। समय आ गया है नए रोमांचक सफर का, वह कहता है। अब दादू और उनके दोस्त पहुंचते हैं समुद्र के बीचों बीच। दादू वेल की सवारी करते हुए एक और कविता सुनाते हैं। आओ मेरे प्यारे दोस्तों, चले समुद्र की सैर पर, लहरों से क्यों ना करें हम बातें, विशाल वेल की पीठ पर बैठकर। अब बारी है आसमान के सैर की। देखो दादू उड़ रहे हैं उल्लू को पकड़कर। नन्हे हाथी तुम्हारे पंख कहाँ से आए? एक उड़ती बत्तख ने पुकारा, आपको क्या लगता है? ही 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 ही। तीनों दोस्त खूब हंसते हैं। मिल गया मौका दादू को एक और कविता कहने का। मुश्किलें फुर हो जाती हैं उनकी दिल खोल कर हंसते जो, हाथ बढ़ाने की हिम्मत है जिनमें आसमान छू जाते वो। वाह वाह, क्या कविता कही है। स्कूल के खत्म होते ही दादू खेल के मैदान में पहुंच जाते हैं। खिलखिलाते हुए बच्चे दादू को अपनी बनाई हुई एक कविता सुनाते हैं। फुटबॉल के मैच में देखो दादू ने दिया टीम पर धावा बोल, हवा से भी तेज दौड़कर किए सबसे ज़्यादा गोल। स्कूल से घर जाते समय सभी बच्चे दादू के इर्द गिर्द मंडराते हैं। दादू के पास हमेशा एक आखिरी कविता जो होती है।
बात सुनो ये ध्यान से, बच्चों नहीं है कोई ऊल जलूल, कविताएँ पलों को रख लो संजो, करतुकबंद दादू नहीं रहेंगे सदा। एक सुबह जब दादू उठे तो उन्हें चिड़िया के चहचहाने की आवाज़ सुनाई पड़ी। इस पर दादू ने रच दी एक और कविता, सुबह सवेरे बीच बगीचे, चिड़िया गाती प्यार के गीत, जो आया था वो जाएगा, यही तो है जीवन की रीत। उस दिन दादू गांव में टहलते नहीं दिखे। बच्चे उन्हें हर जगह ढूंढते रहे, पर दादू कहीं नहीं मिले। दादू कहाँ गए? उन्होंने अपनी माँ से पूछा कि आप दादू को हमारे पास वापस नहीं ला सकती? हमें उनकी कविताएं सुनना बहुत पसंद है और हमें उनकी बहुत याद आ रही है। शायद दादू कहीं दूर चले गए हैं एक रोमांचक सफ़र पर, यह कहकर माँ गाती है। दादू हैं दूर एक दुनिया में, काश हम उन्हें देख पाते, मगर से सुनोगे तो सुनाई पड़ेगा बच्चों को किसी टोली की कविताएं सुनाते हुए। तो ये थी बच्चों दादू की कहानी, जिन्हें कविताएं बनाने का और कहने का बहुत शौक़ था। सभी बच्चे उनके मित्र थे, सब उन्हें पसंद करते थे क्योंकि वो बहुत प्यार से रहते थे। पशु पक्षी भी उनको बहुत पसंद करते थे। तो यदि हम प्रेम के साथ रहेंगे तो सब लोग हमें पसंद करेंगे। अब बच्चों, हमारा आज का सवाल कि दादू को सब बच्चे क्यों याद कर रहे थे? दादू कहाँ चले गए थे? बच्चे क्यों परेशान थे? आप इसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। फिर मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।